कि वह क्पा सव प्यूटूब्ल पीपल इस शुब्रो और वालकम पैक टू अनाधर व्लॉग। आप सब अच्छे हैं जब से मैं YouTube में वीडियो डालना शुरू किया एक्चली जब से मैं YouTube में व्लॉक करना शुरू किया तब से एक ही question मुझको बहुत लोगों ने पुछा और वो question है तुमें बेंगॉली होके क्यों हिंदी में व्लॉक बनाते हो तुमें बेंगॉली होके बेंगॉली में व्लॉक क्यों नहीं बनाते हो और इस question का answer देने के लिए यही दिन perfect है क्योंकि जब मैं यह video record कर रहा हूँ आज है 20th February और काल है 21st February और 21st February है International Mother Language Day तो इससे अच्छा दिन तो कभी नहीं मिलेगा इस question का particular इस question का answer देने के लिए तो मेरे answer सुरू करने से पहले कुछ story बता देना चाहता हो तुम लोगों Actually, यह story नहीं है यह history है इस International Mother Language Day क्यों है क्यों 21st February को International Mother Language Day celebrate किया जाता है इसका history क्या है यह जानना बहुत important है क्योंकि मेरा answer है वो इस कहानी से related है वो साल था 1952 जब West Pakistan और East Pakistan यानी आज का Bangladesh एक ही कंट्री हुआ करता था लेकिन एक कंट्री होने के बाद भी East Pakistan यानी Bangladesh और West Pakistan यानी आज का Pakistan दोनु मुलकों का culture, language एकतम different था जाहां West Pakistan का main language था उर्दू, उदर East Pakistan यानी बांगलादेश का main language था बांगला और बेंगोली तक पाकिस्तान गॉब्मेंट ने forcefully उर्दू भाषा को बांगलादेश का राष्ट्य भाषा बनाने चाला था लेकिन अपने मात्री भाषा को रक्षा करने के लिए सभी बेंगोली लोग और स्पेशली धाका उनिवर्शिटी के बहुत सरे स्टूडेंट बेंगोली लेंग्वेज मुमेंट स्टार्ट किया यानी भाषा आंदोलन स्टार्ट किया और 21st February 1952 में इस भाषा आंदोलन में शहीद हो गए अब्दुस सलम, रफिक उद्दिन आमेद, अबुल बरकत, अब्दुल जब्बर, 21st February 1997 में यूनिसको ने बेंगोली भाषा की सम्मान में हर साल 21st February को इंटरनेशनल मादाल लेंग्वेज डेज सेलिब्रेट करने का फैस रिया और तभी से हर साल 21st February को इंट खुबी गोर्वी तोचे पांगला आमार मात्री भाषा, देज भाग होने के बाद पांगलादेश हम लोगों से अलग होके एक अलग मुल्क बन गया, लेकिन हमारा भाषा एक ही आए गया, बेंगोली लेंग्वेज फ्रेंज के बाद दुनिया की दूसरी सबसे आर्टिस् बेंगोली बांगलादेश की नेशनल लेंग्वेज है और ओएस्ट बेंगोल एंड त्रिपूरा की फर्स्ट ओफिसियल लेंग्वेज है बांगला आसम और आंधामन निकोगार आइलेंड की सेकेंड ओफिसियल लेंग्वेज है तो अब मैं बताने वाला हूँ क्यू मैं बिंगॉली को छोड़के हिंदी में विडियो बनाता हूँ, क्यों मैं हिंदी में व्लॉगिंग करता हूँ? सो, सिम्पल सा बात, मेरे फैमिली के हर एक member जीज भाशा को समझता है, जीज आवाज को पएचानता है, तो मैं सिर्फ उसी भाशा में बात करता हूँ, उसी भाशा में ब्लोग बनाता हुँ, उसी आवाज में YouTube करता हुँ, बस यही है simple सा बात और जहां तक बात हिंदी भासा की है? हिंदी भासा दुनिया में बोले जाने वाली भासाओं में से तिन नंबर में है एहला है Chinese, इस बात के बात है English, इस बात में 993 में लोग बात करते हैं इस भासा को हमारे नेबर कंट्रीज भी समझता है So I am a proud Indian Bengali जिसको Bengali होने का भी गर्म है और उससे भी जादा गर्म है एक आरतिय होने का जै हिंद जै भारत